Facebook पर अर्निंग कर रहे हो तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी होती है कि अगर आपकी वीडियो पे COPYRIGHT आ जाता है तो वहां पर आपको अर्निंग होगी या नहीं होगी, और उस COPYRIGHT को कैसे हटाना होता है, आपको कैसे आपको प्रोसेस फॉलो करना होता है, सब कुछ पता होना चाहिए आप सभी को। लेकिन दोस्तों Facebook पर बहुत सारे ऐसे क्रिएटर हैं जो यहाँ पर काम कर रहे हैं कॉपी पेस्ट का या फिर ओरिजिनल का। अगर जो भी कॉपी पेस्ट का यहाँ पर काम कर रहा है तो उनको यहाँ पर हंड्रेड परसेंट मान सकते हैं कि आपको किसी वीडियो में COPYRIGHT जरूर देखने को मिलेगा। लेकिन दोस्तों जो यहाँ पर ओरिजिनल काम करते हैं तो उनको भी कई बार यहाँ पर COPYRIGHT देखने को मिलता है। अब दोस्तों आपको COPYRIGHT कैसे चेक करना है, उसको कैसे रिमूव करना है और उसके कितने साइड इफेक्ट होते हैं आपकी वीडियो पे और उससे आप अर्निंग कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, तो सब कुछ जानना है इस वीडियो में। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है। इस वीडियो को लास्ट तक देखने का फायदा ये होगा कि आप जो आपकी वीडियो पे COPYRIGHT आया है उसको रिमूव कर सकते हैं या फिर उसमें आप चेंजेस कर सकते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं अपने बारे में बता दूं, मेरा नाम है राजू, आप देख रहे हैं हमारे इस चैनल को, और सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी आपको नीचे सब्सक्राइब बटन दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है और एक बेल आइकन दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना है। अब बिना किसी टाइम वेस्ट के सबसे पहले यहाँ पर चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे। तो दोस्तों मैं आ चुका हूं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे और सबसे पहले यहाँ पर हम ओपन करते हैं अपनी एप्लीकेशन को। तो यहाँ पर मैं इसको बंद करके यहाँ पर अपनी एप्लीकेशन को ओपन कर देता हूँ। एक बार फिर से यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैंने अपनी Facebook एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको कहां पर देखने को मिलेगा COPYRIGHT का इशू, तो इसमें आपको चेक करना होगा कि आपने जो वीडियो अपलोड की है वो कैसी है, वो यहाँ पर पब्लिक है या नहीं है, आपको ये चीज ध्यान में रखनी है। अब ये कैसे चेक करना है आप सभी कुछ यहाँ पर पता होगा, अगर जो नहीं पता है तो आपको यहाँ पर प्रोफाइल पर क्लिक करना है। यहाँ पर प्रोफाइल पर क्लिक करना है और प्रोफाइल पर जब आप क्लिक करेंगे यहाँ पर ऐसे, तो यहाँ पर आने के बाद दोस्तों आपको नीचे की साइड यहाँ पर स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कि कौन सी वीडियो यहाँ पर मेरी ब्लॉक की गई है और कौन सी वीडियो यहाँ पर चल रही है मेरी। देखिए दोस्तों यहाँ पर ये वीडियो है तो यहाँ पर पब्लिक है। अब दोस्तों यहाँ पर जब मैं आता हूँ तो इस पर क्लिक कर देता हूँ। हाँ तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आने के बाद दोस्तों ये वीडियो है जो यहाँ पर your video is blocked and can not view other, ये यहाँ पर ब्लॉक की गई है Facebook के द्वारा, यहाँ पर COPYRIGHT था इस कारण से। अब दोस्तों आपको सही तरीके से COPYRIGHT जो भी आपकी वीडियो पे आए हैं तो आप अगर एक एक को चेक करोगे तो आपको सही से पता नहीं चलेगा। आपको इकट्ठे चेक करने हैं तो यहाँ पर आपको इस साइड आना है और यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करना है इस साइड में। लेकिन दोस्तों इस चीज के साइड इफेक्ट बहुत ज्यादा होते हैं, क्योंकि अगर COPYRIGHT आ जाता है और उसका सोल्यूशन नहीं करते हैं तो आपकी जो प्रोफाइल है उस पर हमेशा के लिए रेस्ट्रिक्शन लग जाता है, तो वहां पर अर्निंग नहीं कर पाएंगे। और, और अगर उससे कोई भी पेज वहां पर कनेक्ट था उससे अर्निंग कर रहे थे तो वहां पर उसकी भी अर्निंग बंद हो जाती है। अब नीचे की साइड यहाँ पर स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको चले जाना है हेल्प एंड सपोर्ट में और यहाँ पर जाना है आपको सपोर्ट इनबॉक्स में। सपोर्ट इनबॉक्स पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपके सामने विंडो खुलेंगी दो।
दो यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन आ चुके हैं और और ऑप्शन फर्स्ट में बताया गया कि आपकी जी वीडियो पे किसी ने COPYRIGHT दिया है, स्ट्राइक मारा है, तो यहाँ पर आपको शो होगा। और your alert में जो आपके वॉल्यूशन है, जो आपने COPYRIGHT किया है, अनओरिजिनल कंटेंट, जो भी आपने वॉल्यूशन किए हैं वो सभी आपको यहाँ पर शो किए जाएंगे। Your alert में आपको क्लिक करना है और जब आप यहाँ पर क्लिक करके आते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने जो यहाँ पर वीडियो अपलोड की थी तो यहाँ पर 10 से 15 वीडियो यहाँ पर दिखाई दे रही है जिनमें यहाँ पर COPYRIGHT का इशू यहाँ पर बना हुआ है। देखिए दोस्तों, अगर आप यहाँ पर इनको ओपन करते हैं, इनको रिमूव करना जरूरी होता है कि अगर आप इनको रिमूव नहीं करते हैं तो आप यहाँ पर मोनेटाइजेशन के लिए इनेबल नहीं हो पाते हैं और इनेबल नहीं हो पाते हैं, या फिर आप मोनेटाइजेशन के लिए वहां पर व्यू में भेज देते हैं तो वो हमेशा के लिए वहां पर बंद कर दिया जाता है, क्योंकि Facebook को पता चल जाता है कि आप यहाँ पर कुछ ना कुछ गड़बड़ कर रहे हैं, जिसके कारण आपको वो अप्रूव नहीं करता है मोनेटाइजेशन के लिए। अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको फर्स्ट वाली वीडियो यहाँ पर दिखा देता हूँ। जो फर्स्ट वाली वीडियो है इसको यहाँ पर ले लेता हूँ। सभी में ऐसा इशू यहाँ पर सेम ही है मेरे वाली में। कई वीडियो ऐसी हैं जहां पर ऑडियो में COPYRIGHT आता है, कई वीडियो ऐसी हैं जिनमें वीडियो में ही COPYRIGHT आता है, क्योंकि COPYRIGHT आने का जो चांस होता है वो वीडियो के ऊपर डिपेंड होता है। क्योंकि अगर आपने किसी कंपनी की वीडियो को उठाया है और उसको अपलोड किया है Facebook पे तो वहां पर आपको जो COPYRIGHT है वो जल्दी से देखने को मिल जाएगा। लेकिन बहुत सारे ऐसे क्रिएटर हैं जो किसी दूसरे का कंटेंट पोस्ट करते हैं, जैसे कॉमेडी वगैरह का, तो वहां पर भी आप COPYRIGHT का इशू देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आपको चले जाना है your video में, your video में आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर जब आते हैं तो यहाँ पर नीचे साइड आपको दिखाई देगा सी डिटेल्स। अब यहाँ पर आने के बाद दोस्तों जो आपका यहाँ पर फर्स्ट दिखाई दे रहा है, यहाँ पर क्या है कि अप्लाइड वर्ल्ड वाइड, यहाँ पर बता रहा है कि आप यहाँ पर ओरिजिनल ओनर नहीं है इसके, तो यहाँ पर आपकी जो वीडियो है ब्लॉक की गई है। वो किसके द्वारा की गई है, डिस्ने प्लस हॉटस्टार ने। अब उसके बाद नीचे साइड यहाँ पर आपको दिखाई देगा वीडियो सेगमेंट और ऑडियो सेगमेंट। वीडियो सेगमेंट में यहाँ पर इतने से इतने मिनट तक यहाँ पर इनका पार्ट इंक्लूड किया गया है और ऑडियो में यहाँ से लेकर यहाँ तक कि इतनी ऑडियो यहाँ पर आपने COPYRIGHT यूज की है। तो सभी आपको यहाँ पर बता दिया जाता है कि आपने किस कंपनी की और कितना ऑडियो, कितनी वीडियो यहाँ पर आपने यूज की है। अब उसके बाद नीचे साइड स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको दिखाई देगा कंटिन्यू बटन, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। अब जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद फिर से आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर फिर से आपका वॉल्यूशन है कि आप यहाँ पर कैसे आप बता सकते हैं कि आपने वॉल्यूशन नहीं किया है, तो आपको यहाँ पर फिर से यहाँ पर कंटिन्यू बटन है, इस पर आपको क्लिक करना है। अब जो यहाँ पर मेन मुद्दा आता है वो यहाँ पर आते हैं तीन option, accept changes, submit dispute and review video. अब जब आप यहाँ पर आते हैं तो यहाँ पर आने के बाद जो यहाँ पर सबसे बड़ा खेल शुरू होता है तो यहाँ से शुरू होता है कि आप अपनी वीडियो को रखना चाहते हैं, आप अपनी बताना चाहते हैं कि आपकी वीडियो है या फिर आप उस COPYRIGHT को एक्सेप्ट करना चाहते हैं, तो सभी आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। फर्स्ट में दोस्तों आपको बता देता हूं कि यहाँ पर अगर आपने किसी वीडियो को उठाया है, Facebook से उठाया है, किसी और प्लेटफॉर्म से उठाया है और आप वहां पर Facebook पर अपलोड कर रहे हैं एडिटिंग करके या फिर कुछ और तरीके से अपलोड कर रहे हैं, तो आपको अप्रूव करना होगा कि आपने वहां पर COPYRIGHT वीडियो को उठाया है, उसके साथ आप रेवेन्यू शेयर करना चाहते हैं। तो अगर आप वहां पर रेवेन्यू शेयर कर देते हैं तो रेवेन्यू शेयर करने से आप बच जाते हैं COPYRIGHT के इशू से और COPYRIGHT है जो आपकी वीडियो से रिमूव हो जाता है। लेकिन दोस्तों आपका जो रेवेन्यू है उस बंदे को वहां पर शेयर हो जाता है, उस कंपनी को वहां पर शेयर हो जाता है, तो वहां पर आप रेवेन्यू नहीं कमा पाएंगे और रेवेन्यू नहीं होगा तो आप वहां पर सीरियसली बात है कोई फायदा नहीं है Facebook पर काम करने का। अब दोस्तों यहाँ पर जो सेकंड ऑप्शन दिखाई दे रहा है सबमिट डिस्प्यूट, इसमें दोस्तों आपको बताया गया कि इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर आप क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू बटन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आपके सामने आएगा ऐसा इंटरफेस। यहाँ पर आपके चार ऑप्शन दिखाई दिए गए हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे साइड दिखाई देगा ओपन फॉर्म, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको बताना है कि जो आपकी वीडियो है वो आपकी ओरिजिनल वीडियो है। यहाँ पर जो फर्स्ट वाला है बताया गया है कि अब यहाँ पर आने के बाद दोस्तों आपको चार रीजन यहाँ पर बताने हैं। Facebook बताएंगे, अगर आपका वो रीजन रियल में है तो आपको बताना जरूरी है। अब दोस्तों फर्स्ट वाला यहाँ पर ऑप्शन क्या बता रहा है कि अगर आपका जो कंटेंट है वो यहाँ पर ओरिजिनल है, आप यहाँ पर ओरिजिनल ओनर हो इस कंटेंट के, लेकिन फिर भी आपके जो वीडियो है उस पर COPYRIGHT आ चुका है, तो आपको यहाँ पर जो ओरिजिनल वाला है इस पर आपको क्लिक करके उसके बाद यहाँ पर आपको एडिशनल डिटेल्स डालनी है और नीचे साइड आपको यहाँ पर दिखाई देगा एक ऑप्शन है, यहाँ पर टिक मार्क करना है। उसके बाद आप यहाँ पर सेंड कर सकते हैं इसको रिपोर्ट को। अगर आप यहाँ पर ओरिजिनल नहीं है, आप यहाँ पर किसी दूसरे की वीडियो को उठा रहे हैं, अगर आपने किसी कंपनी या फिर आपने किसी वीडियो का लाइसेंस लिया हुआ है या उसकी पूरी वीडियो का लाइसेंस लिया हुआ है एल्बम का, तो आपको यहाँ पर श्योर करना होगा कि आपके पास जो कंटेंट है, आपने जो यहाँ पर पोस्ट किया है वो यहाँ पर लाइसेंस्ड है और आपने उसका लाइसेंस लिया हुआ है, तो आप उसको पोस्ट कर सकते हैं। इस पर आपको क्लिक करके आपको नीचे साइड डिटेल डालनी है, उसके बाद यहाँ पर सबमिट कर देना है आपको। अब यहाँ पर जो थर्ड ऑप्शन है, यहाँ पर यहाँ पर बताया गया कि आपने किसी वेबसाइट या फिर किसी अलग प्लेटफॉर्म से वीडियो को उठाया है जहां पर आप उस वीडियो का यूज कहीं भी कर सकते हैं, फिर भी अगर आप यहाँ पर अपलोड करते हैं तो आपको यहाँ पर COPYRIGHT का इशू मिल गया है, तो आपको इसको चेक मार्क करके उसके बाद यहाँ पर आपको डिटेल डालनी है और सबमिट पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर अगर तीनों में से आपके कोई भी ऑप्शन नहीं है तो आपको नीचे साइड यहाँ पर दिखाई देगा अदर्स कि आपने वीडियो है किसी दूसरे की उठाई है, COPYRIGHT है, हाँ असली में ओनर वही बंदा है, तो आपको यहाँ पर अदर कर यहाँ पर आपको रिटर्न डिटेल डाल देनी है। उसके बाद यहाँ पर I understand करके उसके बाद सबमिट कर देना है। अब दोस्तों इस चीज का यूज यहाँ पर यह होता है कि आपने किसी वीडियो को उठाया है, उठा के एडिटिंग करके उसके बाद आपने, तो दोस्तों इस ऑप्शन में ये फायदा होता है कि अगर आप ओरिजिनल ओनर हैं, आपने लाइसेंस कंटेंट लिया है या फिर पब्लिक डोमेन से आपने डाउनलोड की है वीडियो, आ, आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं और आपको COPYRIGHT मिलता है। तो आप यहाँ पर अपनी राय बता सकते हैं कि आपके आपकी वीडियो पे COPYRIGHT का इश्यू मिला है, आप उसको रिमूव करवा सकते हैं Facebook से। अब दोस्तों यहाँ पर यह बात होगी, उसके बाद हम चलते हैं अब बैक। अब दोस्तों यहाँ पर आने के बाद हमारे पास आ गया है थर्ड ऑप्शन जो हमारा यहाँ पर रह गया है बाकी। अब इसको भी हम यहाँ पर कंप्लीट कर लेते हैं। दोस्तों अगर आपने कोई भी यहाँ पर वीडियो अपलोड की है, COPYRIGHT अगर काम कर रहे हैं, कॉपी पेस्ट जो भी आप काम कर रहे हैं, अगर आप नहीं चाहते कि हम यहाँ पर किसी रेवेन्यू शेयर झंझट में पड़े या फिर हम अपील डालें कि हमारी वीडियो ओरिजिनल है, ये है, वो है। तो आपको सभी झंझट को छोड़कर इसमें नीचे साइड आपको दिखाई देगा रिमूव वीडियो, इस पर आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद यहाँ पर जब आप कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं, नीचे की साइड यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर डिलीट ऑप्शन आ जाता है कि आप अपनी वीडियो को डिलीट कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं यही कहूंगा कि आपकी वीडियो पर अगर COPYRIGHT आ जाता है, अगर आप ओरिजिनल ओनर होते हैं तब भी आपकी वीडियो पे COPYRIGHT आ जाता है तो तब आप उसमें रिमूव करवा सकते हैं। अगर आप एक कॉपी पेस्ट वर्क करते हैं और आपकी वीडियो पे COPYRIGHT आ जाता है तो दोस्तों मैं कहूंगा कि आपको वहां पर ना तो रेवेन्यू शेयर करना है और ना ही आपको उस वीडियो को रखना है आपके पेज पर। उस वीडियो को आपको जल्द से जल्द आपकी प्रोफाइल और पेज से रिमूव कर देना है, क्योंकि अगर आप यहाँ पर इसको रिमूव नहीं करते हैं तो फ्यूचर में जाके आपके पास जो प्रॉब्लम आएंगी वो सबसे भयंकर आ सकती हैं। अब उसके बाद यहाँ पर आपको डिलीट ऑप्शन पर क्लिक करके इस वीडियो को यहाँ पर कर देना है परमानेंटली डिलीट। तो यहाँ पर मैं इस वीडियो को यहाँ पर डिलीट कर देता हूँ और उसके बाद यहाँ पर डिलीट हो चुकी है। डिलीट होने के बाद यहाँ पर हम क्लोज करेंगे तो यहाँ पर हम आएंगे बैक। बैक आने के बाद यहाँ पर जो हमारी फिर से यहाँ पर विंडो आ चुकी है, हम यहाँ पर इसको दिखा देते हैं एक बार क्लिक करके सपोर्ट इनबॉक्स, उसके बाद your alert. तो यहाँ पर जो वीडियो मैंने डिलीट की थी वो यहाँ पर डिलीट हो चुकी है। तो दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपको रिमूव वीडियो पर ही ज्यादा जोर देना है कि अगर आपकी वीडियो पर COPYRIGHT है तो रिमूव वीडियो करके उसको रिमूव ही कर दो, क्योंकि अगर वो वीडियो आपके पेज पर पड़ी रही तो प्रॉब्लम आपके साथ कभी भी हो सकती है। I hope दोस्तों आपको समझ आएगा कि कैसे आपको COPYRIGHT का इशू आ जाता है तो उसको रिमूव करना कैसे होता है और आप अपने रिवेन्यू कैसे शेयर कर सकते हैं और कितने इसके डिसएडवांटेज हैं यहाँ पर आपकी प्रोफाइल पे आने के, सब कुछ आपको बता दिया इस वीडियो में। वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को नीचे लाइक बटन दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करके लाइक कर देना है इस वीडियो को। और कमेंट बॉक्स में आपको जरूर बताना है कि क्या प्रॉब्लम आपके पेज पर और प्रोफाइल पे आई हुई है और आपने उसको रिमूव किया है या नहीं किया है और कितने दिनों से आपकी जो पेज है प्रोफाइल पे वो प्रॉब्लम वहां पर आ रही है। और नीचे साइड दोस्तों आपको सब्सक्राइब बटन दिखाई देगा, सब्सक्राइब बटन पर आपको क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना है, क्योंकि यहाँ पर आपको हेल्पफुल वीडियो देखने को मिलती है। तो वीडियो करते हैं एंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी वीडियो के साथ। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।